तो हेलो गाइस, ये आज मुझे एक पार्सल रिसीव हुआ है जिसमें एक Raspberry Pi जितना ही उतने ही साइज़ का एक computer है। तो आज मैं इसका आपको अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, इसको सेटअप कैसे करना है, इसके अंदर क्या क्या है, ये कितने जीबी ram का है, कितने जीबी स्टोरेज है इसके अंदर, वो मैं आपको आज बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं जल्दी से, बिना किसी देरी के इसको अनबॉक्स करते हैं, इसके अंदर क्या क्या मेरे को मिला है वो देखते हैं। सो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मुझे ये बॉक्स मिला है, ये एक्चुअली चाइना से मुझे रिसीव हुआ है, चाइना के शेंजेन शहर से ये आया है। तो चलो आज मैं आपको इसके अंदर दिखाता हूँ क्या क्या है, इसको ओपन करते हैं तो। हाँ, तो ये आपको मेन बोर्ड यहाँ पे मिल जाता है, ये इसका मेन बोर्ड है जो कि बिल्कुल आपको दिख रहा होगा कि Raspberry Pi zero two W जो आता है, ज़ीरो जो आता है, बिल्कुल वही एग्जैक्ट सेम साइज़ है ये। नेक्स्ट देखते हैं अंदर क्या क्या हमें मिलता है। इसको रखते हैं, इसको साइड रखते हैं। तो यहाँ पे हमें एक केबल मिल जाती है इसको पावर करने के लिए। यहाँ पे एक हमें अडेप्टर भी मिल जाता है। आपने देखा होगा Raspberry Pi में हमें कभी अडेप्टर और कभी केबल नहीं मिलती है, बट यहाँ पे ये जीनिया tech का एक ज़ीरो टाइप का एक वो है, S B C. S B C माने single board computer. आपको पता होगा एस बी सी क्या होता है, मेरी वीडियोस देख रहे हो तो। तो ये single board computer आपने Raspberry Pi में अगर आपने मंगाया हो कभी तो आपको पता होगा कि Raspberry Pi कभी भी आपको अडेप्टर ऑफर नहीं करता है, वो आपको अलग से लेना पड़ता है। बट ये एक जीनिया tech का जो वाला, ये जो मैंने ख़रीदा है, उसमें आपको एक आपको अडेप्टर उसके साथ ही आपको प्रोवाइड किया जाता है ताकि आपको अलग से ख़रीदना ना पड़े। ये ये एक अडेप्टर है, ये 15 वॉट का अडेप्टर है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये 15 वॉट का अडेप्टर है, 15 वॉट का ये अडेप्टर है। इसके साथ में ही हमें एक यहाँ पे कुछ मिला है वायर। ये वायर आपको लग रहा होगा ये वायर क्या चीज़ है, ये एक्चुअली में एक एंटीना है। ये वाईफाई के लिए एक एंटीना हमें प्रोवाइड किया गया है। ये इस इसी बोर्ड में अटैच होता है। सो मैं आपको आगे दिखाऊंगा ये कैसे अटैच करना है एंड कैसे इसको सेटअप करना है। तो चलो बिना किसी देरी के इसको शुरू करते हैं कि आगे सेटअप इसको कैसे करना है। इसको मैं बंद करके रख देता हूँ साइड में। तो here is everything. यहाँ पे जो जो सामान मेरे को बॉक्स में निकला है वो सारा ये है। तो एक बार आपको ये अनबॉक्स करके दिखा दूँ इस पेपर में क्या है। सो ये देखो, ये आपको बोर्ड दिख रहा होगा, एक सेकंड में फोकस कर लूँ। हाँ, तो ये बोर्ड आपको exactly Raspberry Pi zero two W या ज़ीरो की याद दिला रहा होगा, बिल्कुल एग्जैक्ट सेम साइज़ है ये। उसी से मैं आपको एक बार कंपैरिजन भी करके दिखा देता हूँ कि आपको लगे कि ये बड़ा है या फिर उससे छोटा है। एक सेकंड बस मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि ज़ीरो से कितना बड़ा है कितना छोटा है।
So here is zero and here is Geniatech का ज़ीरो वाला S B C single board computer. ये आप देख सकते हो, यहाँ पे ये Raspberry Pi ZERO है, ये ग्रीन कलर का और ये ब्लैक कलर का है जीनिया tech का। एक बार मैं आपको एग्जैक्ट नाम बताता हूँ ताकि आप इसको सर्च कर पाओ। वेट अ सेकेंड जस्ट मैं आपको इसका नाम सर्च करके बताता हूँ। हाँ तो इसका जो नाम है वो है geniatech XPI-3566 zero। आप इसको गूगल पे सर्च करिएगा, आपको आराम से वहाँ से मिल जाएगा। आप इसको आराम से ऑर्डर भी कर सकते हैं। ये करंटली जो मेरे पास वेरिएंट है ये टू जी बी और एट जी बी वाला है, टू जी बी ram और एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बार इसकी स्पेसिफिकेशन और आपको इसका बता देता हूँ इसमें क्या-क्या आपको मिलता है। इसको सेटअप करने से पहले मैं आपको एग्जैक्टली इसमें बता देता हूँ क्या-क्या मिलता है। सो, ये जो आप ये वाली chip देख रहे हो ये एक ram है। ये एक्चुअली अभी जो ये वाली लगी हुई है ये टू जी बी की ram है इसमें, बट आप एट जी बी तक एक्सपेंड करा सकते हो। ये एक रॉक chip का प्रोसेसर है, ये रॉक chip का जो प्रोसेसर है, हाँ, सो ये जो रॉक chip का प्रोसेसर है वो R K three five double six है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी और इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो मैं आपको साइड में आपको दिखा देता हूँ, आप देख लो। एंड जो ये आपको ये वाला स्क्वायर chip दिख रहा है ये एट जी बी की मेमोरी है। इसमें आप ऑप्शनल वन ट्वेंटी एट जी बी तक एक्सपेंड करवा सकते हो कंपनी को बोल के। आप एक बार आपको नेक्स्ट जो आपको दिखा देता हूँ, ये ये कैमरा के लिए यहाँ पे आपको वो मिलता है आपको पोर्ट। यहाँ पे आप कैमरा Raspberry Pi का ही कैमरा आप यूज़ कर सकते हो इसमें डायरेक्टली। यहाँ पे आपको दो यूएसबी मिल जाते हैं, दोनों ही ओटीजी सपोर्ट करते हैं। एक थ्री पॉइंट ओ है, एक टू पॉइंट ओ है, एक आपको यहाँ पे एच डी एम आई मिल जाता है। एक बार आपको फ्लिप करके दिखा देता हूँ इसमें और क्या-क्या है। एंड हाँ, वन मोर थिंग, यहाँ पे आपको 40 G P I O header pins soldered मिलती है। Raspberry Pi की तरह नहीं कि आपको सोल्डर अलग से करनी पड़े। यहाँ पे आपको सोल्डर्ड G P I O pins मिलती है जो 40 है। यहाँ पे अगर मैं इसको फ्लिप करूँ तो यहाँ पे आपको एक बोर्ड ये chip दिख जाएगी, ये है वाईफाई की और ब्लूटूथ की। यहाँ पे, यहाँ पे एक एंटन, एंटेना के लिए जगह है जो कि ये वाला एंटेना आपको इस पे यहाँ पे लगाना है। ओके, और यहाँ पे और कुछ ज़्यादा है नहीं, दो बटन्स है, एक रीसेट के लिए और एक I don't know किसकी, किसके लिए है ये। एंड यही ऑलमोस्ट ये सब कुछ है। जल्दी से आप बिना टाइम वेस्ट करे इसको सेटअप करना आपको सिखाता हूँ। चलो,
तो यहाँ पे मैं सबसे पहले हीट सिंक लगा रहा हूँ। ये मैं एक वॉइस ओवर दे रहा हूँ अपने इसमें वीडियो में, क्योंकि मेरा इस टाइम पे माइक ख़राब हो गया था। सो यहाँ पे मैंने अभी हीट सिंक लगाया है ram पे और प्रोसेसर पे, दोनों छोटे छोटे से हीट सिंक है। तो तब तक आप ये इंजॉय करिए, आगे का मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ क्या करना है।
नेक्स्ट जो प्रोसेस है, यहाँ पे एक मैं एंटेना लगा रहा हूँ इसका। इसका मैं यहाँ पे इसको एंटेना को अटैच कर रहा हूँ। उसके बाद मैं इसमें अपना एच डी एम आई का पोर्ट लगा लूँगा, पावर इन के लिए पोर्ट लगा लूँगा, एक ओ टी जी लगा दूँगा, जिससे मैं अपना माउस और कीबोर्ड लगा सकूँ। तो जब तक आप ये एंजॉय करिए फास्ट फॉरवर्ड में। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, इसको पावर मिल गया, ये पावर ऑन हो गया, रॉक chip कर्नल आपको यहाँ पे स्क्रीन में दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं अपना इसमें जल्दी से लॉगिन लेके इसमें वी एन सी सर्वर जल्दी से सेटअप करता हूँ और वी एन सी सर्वर सेटअप करके आपको डायरेक्ट अपनी मेन स्क्रीन पे ले चलते हैं। और वी एन सी सर्वर कैसे सेटअप करना है वो मैं आगे आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको वी एन सी सर्वर को सेटअप करना है। तो चलिए पहले आपको वी एन सी सर्वर सेटअप करना आपको सिखा देता हूँ। चलो, तो यहाँ पे सबसे पहले एस एस एच से एस एच एच से मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है। कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे मैं V N C server start कर दूँगा। V N C server start करने के बाद मैं V N C viewer app से इसको जल्दी से कनेक्ट कर लूँगा ताकि इसमें मेरे को स्क्रीन चालू हो जाए। यहाँ पे मैंने पासवर्ड डाला और ये चालू हो गई। तो ये हम अपनी स्क्रीन पे आ गए हैं अपने बोर्ड की। तो यहाँ पे मैंने इसको काफ़ी देर से यूज़ करा था, इसको काफ़ी देर से मैंने यूज़ किया, अच्छे से परफॉर्मेंस का टेस्ट किया मैंने इस computer का। एंड करेंटली अब इसको मैंने आपके लिए इसको सेटअप किया हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल पहले मैं आपको टास्क बार दिखा देता हूँ इसका। सी पी यू ऑलमोस्ट आइडल पे है, थर्टी फोर्टीन मतलब आइडल पे चल रहा है। ये ram कंज्यूम इसलिए कर रखी है क्योंकि मैंने यहाँ पे दो क्रोम के टैब खोल रखे हैं। यहाँ पे मैंने आपके लिए यहाँ पे पहले से ही सेटअप कर रखा है। यहाँ पे टेम्परेचर, यहाँ पे आपका सी पी यू का टेम्परेचर अभी प्लस फिफ्टी डिग्री सेल्सियस है और जी पी यू का फोर्टी एट। ओके, तो और करंटली मेरे जो रूम का टेम्परेचर है वो है ट्वेंटी सिक्स डिग्रीज। तो आपको रूम का टेम्परेचर मैं बता देता हूँ। हीट सिंक मैंने वही छोटी वाली लगा रखी है। एंड यहाँ पे सबसे पहले तो पहले मैं आपको इसका ये दिखा देता हूँ स्पेसिफिकेशंस आपको क्या-क्या मिलती है इसमें।
तो इनका जो होम पेज है मैं ये दिखा देता हूँ। ये इनका होम पेज है। यहाँ पे आपको सबसे पहले तो एक रॉक chip का क्वाड कोर का प्रोसेसर मिलता है कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के वन पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ का। फाइव वन टू एम बी की मिनिमम ram मिलेगी अप टू एट जी बी तक मिलेगी। एट जी बी की E M M C flash मिलेगी up to one twenty eight G B तक। ये आप अपना हिसाब से upgrade कर सकते हो। दो टाइप सी के पोर्ट मिलेंगे, एक सी एस आई कनेक्टर मिलेगा, एक जी पी आई ओ का इंटरफेस मिलेगा इस बोर्ड में। लिनक्स का डेबियन 11 ये आपको प्री इंस्टॉल इसमें आपको मिलेगा। अगर आपको Raspberry Pi का ओ एस डालना है तो वो भी आप डाल सकते हो। उसके लिए आप मुझको कमेंट में बता दो उसको कैसे डालना है, कैसे सेटअप करना है, वो भी मैं आपको बता दूंगा। इसमें android भी डल सकता है, वो भी कैसे डालना है वो मुझे आप उसमें कमेंट में बता सकते हो। 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ का वाईफाई मिलता है और ब्लूटूथ 5.0 मिलता है। हाँ, तो ये सब तो आप जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है ये सब तो आप पढ़ लेना। एंड कुछ इनकी एक पीडीएफ है वो स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। ये रहा एक रॉक chip का प्रोसेसर लगा हुआ है, यहाँ पे एक ये ram लगी हुई है, एक यहाँ पे ई एम एम सी की स्टोरेज लगी हुई है, दो टाइप सी के पोर्ट हो गए, यहाँ पे एच डी एम आई हो गया, नीचे की साइड पे ये वाईफाई और ब्लूटूथ का मॉड्यूल हो गया। ये सब तो आपको मैंने पहले ही बता चुका हूँ। ये इनकी वेबसाइट से आप निकाल के देख सकते हो इसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस आपको मिलती है, आपका यूज़ केस क्या बनता है, आपको कौन से project में यूज़ करना है इसको। ये आपको हार्डवेयर का इसका जो मेन सीपीयू है उसका एक डायग्राम आपको यहाँ पे मिल रहा है। And that's it. Okay, so next अपना आगे बढ़ते हैं इस पे। तो सबसे पहले मैं इसको शुरू करने वाला हूँ। यहाँ पे इसको परफॉर्मेंस देखना है इसका। तो यहाँ पे मैं अपनी दो वीडियोस चला रहा हूँ, दोनों को प्ले कर देते हैं। ये प्ले हो गई, इसको भी मैं प्ले कर देता हूँ। ये ऑलमोस्ट आठ मिनट की वीडियो है, ये आठ मिनट की वीडियो है। एंड करेंटली जो टेम्परेचर है वो 56 है और सीपीयू आप देख सकते हो ये 90 प्लस ऑलमोस्ट टच कर रहा है। इसको मैं आठ मिनट तक चल, चलने देता हूँ और आप इसके रीडिंग्स देखते रहिए आराम से, टेम्परेचर कितना बढ़ रहा है, CPU almost up to 80 के ऊपर ही रहेगा, 80% के ऊपर ही रहेगा। दोनों वीडियोस चल रही है, इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
सात मिनट हो गए ये वीडियो चलाए हुए दोनों, और जो हमारा पीक टेम्परेचर गया वो 84 डिग्री सेल्सियस तक चला गया है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे अभी भी 81 पे चल रहा है, 80 अभी धीरे धीरे डाउन जा रहा है। एंड सी पी यू भी आप देख सकते हो अभी डाउन गया है। अभी मैं ये टैब्स बंद कर देता हूँ, let me just close everything. And हाँ, तो यहाँ पे ram भी आप देख सकते हो रिलीज़ हो गई है, काफ़ी सारी ram रिलीज़ हो गई है। मेरी यहाँ पे 29% ram मेमोरी यूज़ हो रही है एंड टेम्परेचर भी मेरा डाउन हो गया। तो this is the performance part. और let me introduce with this interface. आपको एक बार ये इंटरफेस आपको बता देता हूँ। हम्म, तो ये आपको पूरा इंटरफेस मिलता है इसमें। ये आपको प्री इंस्टॉल मिलेगा इसमें, जो अपना एस बी सी है single board computer, इसमें आपको प्री इंस्टॉल मिलेगा। बट आप इसमें android भी इंस्टॉल कर सकते हो, Raspberry Pi का operating system भी इंस्टॉल कर सकते हो। एंड आई थिंक सो कि kali linux भी इसमें इंस्टॉल हो जाना चाहिए। एंड अभी मैंने इसको करंटली अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रखा है। यहाँ पे जैसा आप देख सकते हो, यहाँ पे एक ब्लूटूथ स्पीकर से मैंने अपने कनेक्ट कर रखा है इसको एंड वाईफाई से इसको कनेक्ट कर रखा है। तो इसमें आपको एप्लीकेशन में क्या क्या मिल जाता है मैं ये आपको दिखा देता हूँ। एक तो आपको टर्मिनल मिल जाएगा, फाइल मैनेजर मिल जाएगा, मेल मिल जाएगा, वेब ब्राउज़र मिल जाएगा, सेटिंग में आपको ये सारी सेटिंग्स मिल जाएगी, डिस्प्ले से रिलेटेड, एक्सेसिबिलिटी से रिलेटेड, कीबोर्ड वगैरह सब कुछ आपको जो भी लिनक्स में मिलता है वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको एक्सेसरीज़ में, एक्सेसरीज़ में आपको ये सब आपको प्री इंस्टॉल मिल रहा है। ग्राफिक्स में ये है, क्रोमियम इंटरनेट के लिए, यहाँ पे मल्टीमीडिया के लिए कुछ मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस आपको मिल रही है। ये सब तो मैंने कभी यूज़ नहीं की, सो अभी मुझे नहीं पता है। ऑफिस के लिए आपको डिक्शनरी एंड ज़तूरा मिल रहा है। नेक्स्ट आपको सेटिंग में आपको टास्क मैनेजर मिल रहा है। एंड एक बार आपको सिस्टम प्रोफाइल दिखा देता हूँ इसकी। तो यहाँ पे ये डेबियन 11 चल रहा है एंड कोर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव आपको बताया था मैंने, इसमें वो प्रोसेसर रॉक chip का RK3566 का एक प्रोसेसर इसमें लगा हुआ है। ram आपको दो जी बी मिल जाती है। ये सब तो आपने देखा ही है ऑलरेडी, ये सब तो चलो ये सब देखा ही हुआ है। एंड और कुछ इसमें है नहीं, आपने ये परफॉर्मेंस टेस्ट देख, देख ही लिया इसका। एंड अगर आपको इसका Raspberry Pi के साथ, Raspberry Pi zero two W के साथ कंपैरिजन चाहिए, परफॉर्मेंस का कंपैरिजन चाहिए, तो मेरे को ज़रूर कमेंट में बताना, मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा कि वीडियो आ जाए। एंड इसका जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो भी जल्दी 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 से जल्दी मैं लाने की कोशिश करूँगा। तो ओवरऑल यही था इसके बारे में। एक बार इनकी मैं वेबसाइट आपको खोल के दिखा देता हूँ आपको बाय कैसे करना है। जीनिया tech, ओके, एक बार मैं आपको इनकी वेबसाइट पे दिखा देता हूँ कि इनकी वेबसाइट कैसी है, ये जीनिया tech की। तो ये ओवरऑल इनकी वेबसाइट है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये रहा इनका X P I three five six six zero का एस बी सी, आपका single board computer. ये आप इस वेबसाइट से आराम से आके ख़रीद सकते हो, बाय सैंपल, और आपको अगर इनको बाय करना है तो यहाँ से ख़रीद सकते हो, एंड बल्क बाय करना है तो भी इनसे ख़रीद सकते हो। अगर आपका कोई स्पेसिफिक मशीन में यूज़ हो रहा है, या फिर आप कोई स्पेसिफिक प्रोग्राम रन करना चाहते हो, या फिर आपको इसी का project है आपका कोई, तो definitely you can go for this S B C. काफ़ी पावरफुल ये एस बी सी है, मैंने आपको ऑलरेडी दिखाया है इसके बारे में बहुत कुछ। आप देख सकते हो कितना स्मूथ ब्राउजिंग हो रहा है, इसमें कोई लैग नहीं है। इवन ये अभी वी एन सी सर्वर से चल रहा है, बट तब भी इसमें कोई लैग नहीं आ रहा। जैसे कि आप देख सकते हो बिल्कुल स्मूथ चल रहा है, जैसे मैं अपना विंडोज़ वगैरह यूज़ करता हूँ बिल्कुल वैसे ही चल रहे हैं। तो that's it for the today guys, and hope you like this video. And अपने मोटो के साथ आगे बढ़ते रहेंगे, वीडियो बनाते रहेंगे, सीखते रहो, सिखाते रहो। धन्यवाद। आगे भी आपको इसकी वीडियोस मिलती रहेगी। धन्यवाद, बाय।